कहता है X own a house in Delhi which municipal valuation, शायद सेम क्वेश्चन तो नहीं है ये, 2 लाख रुपए नहीं, अलग है। कहता है एक्स का हाउस है दिल्ली के अंदर, वैल्यूएशन एमवी दे रखा है आपको, फेयर रेंट दे रखा है, where standard rent rent control act के हिसाब से दे रखा है। During the previous year 23-24 the house was vacated, इतने दिन से इतने दिन तक वेकेटेड था, being self occupied residential purpose it was the let out कर दिया, तो इतने, अब तो ये 12 से ही मल्टीप्लाई हो जाएगा। He could not realise the rent of 1 month, condition rule number 4, 1 month का रेंट हमारा माइनस कर दिया जाएगा रूल नंबर 4 के according. He make a following expenditure, कुछ एक्सपेंडिचर करा, म्युनिसिपल टैक्स ये अलाउड हो जाएगा, रिपेयर का कोई काम नहीं है, फायर इंश्योरेंस कोई काम नहीं है, लैंड रेवेन्यू कोई काम नहीं है, ग्राउंड रेंट कोई काम नहीं है, वर पेड ड्यूरिंग the year इसका कोई काम नहीं है। लोन लिया इसने 2 लाख रुपए का 1/4/2020, तो 1/4/2020 के हिसाब से 1/4/2020 और 31/3/2021, और कंस्ट्रक्शन वाज कंप्लीटेड 22 में, तो ये आएगा 1/4/2021 31/3/2022। इसके बाद एक लाइन और बना और इस साल में आएगा 1/4/2022 और 31/3/2023। और लोन कब कंप्लीट हो गया? इसी साल हो गया, तो हमारा पीसीपी यही माना जाएगा। तो पीसीपी कितने महीने आ गए? अगेन 24 महीने आ गए। 12% per annum construction was which house completed है, 50% लोन रीपेड 30 सितंबर। ये बात एक इसने अच्छी बोली कि भैया लोन का 30 सितंबर को 2020 में आधा लोन का तो पेमेंट हो चुका है, आधा लोन का 20 में ही पेमेंट हो गया है। तो अब पीसीपी में देखो मेन इसने आपके साथ जो करवाना था वो इसमें करवा लिया। म्युनिसिपल वैल्यू क्या दे रखा था हमें बताते जाना, 1 लाख। फेयर रेंट क्या है 1.40, स्टैंडर्ड रेंट क्या है 1.20, तो एक्सपेक्टेड रेंट क्या आएगा सर 1.20। Actual rent receive and receivable कितना होगा सर, कितने 15,000 रुपए के महीने पे किराए पे था, तो 15,000 इंटू में 12 लगेगा यानी 1.80। और उसने कहा कि भैया घर खाली था कितने महीने के लिए, could not realise 1 month, तो माइनस कर देंगे अनरियलाइज रेंट के नाम से एक महीने का, that is 15,000 रुपये। तो कितने बने हमारे, आ, 20 माइनस करो 1,65,000, तो जीएवी आ गया, जीएवी क्या आ गया 165, माइनस कर दो municipal tax paid, municipal tax कितना था 15,000, तो 15,000 माइनस करते हैं 10, 1,50,000, ये आ गया एनएवी।
माइनस कर दो ट्वेंटी फोर ए जो कि बनेगा तीस परसेंट, जो आएगा पैंतालीस हजार। यहां तक तो क्वेश्चन इतने आसानी से हो जाता है, फंसता इंसान यहां पे है इंटरेस्ट वाले पॉइंट पे। अब क्वेश्चन के इंटरेस्ट पे आते हैं। इंटरेस्ट में क्या कहता है कि लोन का पचास परसेंट, यानी हमने जो यहां पे लोन उठाया था, पीसीपी चौबीस है, अब ध्यान देना, यहां पे जो मैंने लोन लिया था दैट्स लोन इज दो लाख, सितंबर दो हज़ार बीस, तो सितंबर दो हज़ार बीस इसी साल में आएगा, सितंबर दो हज़ार बीस इसी में आएगा ना, तो इस साल के सितंबर यानी ठीक छह महीने बाद हमने लोन का फिफ्टी परसेंट पेमेंट कर दिया, मतलब यहां से जो मेरे ऊपर कर्जा रहा वो सिर्फ एक लाख रहा। तो अगर हम पीसीपी निकालने जाएं प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड तो चौबीस महीने हैं, लेकिन अगर हम उसका इंटरेस्ट निकालते हैं तो क्या होगा सर, दो लाख रुपए पे जो निकलेगा वो निकलेगा सिर्फ छह महीने का, और वो भी रेट कितने परसेंट के हिसाब से, बारह परसेंट इंटू में six by six by twelve, यानी बारह हजार। अब बाकी का टाइम जो बच गया यहां से लेके और ये पूरा साल छह महीने, और ये बच गए कितने महीने, बारह और छह अठारह महीने, अठारह महीने कैलकुलेट होंगे आपके एक लाख पे, इंटू में बारह बटे में सौ इंटू में अठारह बटे में बारह। तो अगर देखा जाए एक लाख पे बारह परसेंट डिवाइडेड बाय बारह इंटू में अठारह, अठारह हजार। तो टोटल इंटरेस्ट जो बना वो बना तीस हजार, ये टोटल है। तो अगर हम निकाले पांच से डिवाइड करके तो पीसीपी का जो इंटरेस्ट आया तीस हजार, और इसको डिवाइड पांच से करेंगे तो भैया छह हजार का इंटरेस्ट बना ये, और करंट ईयर का भी इंटरेस्ट लेना पड़ेगा क्योंकि लोन फिफ्टी परसेंट स्टिल आउटस्टैंडिंग है, दैट इज एक लाख पे आपको निकालना पड़ेगा कितने परसेंट, बारह परसेंट, तो दैट इज बारह हजार। तो इंटरेस्ट की कैलकुलेशन हो गई कितनी टोटल, अठारह हजार। तो ट्वेंटी फोर बी आ जाएगा हमारा अठारह हजार। बहुत टफ कैलकुलेशन है ये, एक बार आप समझ लो इस कैलकुलेशन को। मैं आंसर तो लिख रहा हूं यहाँ पे एटी सेवन I H P. आप एक बार कैलकुलेशन पे गौर करना, टफ कैलकुलेशन है। सर वन बाई फाइव नहीं होगा, क्यों नहीं होगा? पीसीपी वाले पार्ट पे तो वन बाई फाइव करना ही करना पड़ेगा ना। एक मिनट देख लेते हैं, दो हज़ार बीस, इक्कीस, बाईस, घर कब कंप्लीट हुआ हमारा? दो हज़ार बाईस में, तो होगा बिल्कुल डेफिनेटली होगा, क्यों नहीं होगा। हमने बाद में कर दिया वन बाई फाइव, यहां पांच से डिवाइड किया है ना तो ये वन बाई फाइव ही है। बताइए किसी को डाउट? इंटरेस्ट टेक्निकल पॉइंट है ये।
किसी को डाउट है बताइए, क्लियर हो गया क्वेश्चन? चलिए चलो, ये एक मिनट, ये क्वेश्चन पेपर डिस्कस किया था आपसे ना। क्वेश्चन नंबर 8, चलिए कहता है Mrs Y own a large house in Delhi, municipal value of this house 240 and standard rent of these, uh, of the house 3 lakh, one third portion the house is let out दस हजार रुपए महीने पे one, and remaining two third portion use for self residence. Municipal tax paid whole house का ये है, and she paid insurance premium, इसका कोई काम नहीं है इंश्योरेंस प्रीमियम का। रिपेयर चार्ज कोई मतलब नहीं है। During the year she took a loan एक लाख दस लाख रुपए का एक एक दो हजार इक्कीस for construction of the house, बारह परसेंट पर एनम के हिसाब से। कंस्ट्रक्शन वाज कंप्लीटेड 23 में कंप्लीट हुआ जाके ये घर, ठीक है। Compute income from house property assessment year दे रखा है। तो सबसे पहले हमें अब घर को दो टुकड़े में बांटना पड़ेगा सारी चीजें, क्योंकि ऑन द बेसिस ऑफ क्या आ गया ये एरिया। अगर टाइम के बेसिस पे होता तो कुछ नहीं बांटते, लेकिन on the basis of area होता है तो सब कुछ बांट दिया जाएगा। यानी यहाँ पे देखा जाए तो क्या होगा हमारा, ये वाला एरिया हो जाएगा वन बाय थर्ड, किराए पे है ना, वन थर्ड लेट आउट और टू थर्ड एसओ हो जाएगा। तो अगर अब देखा जाए हमारे पास क्या क्या गिवन है सर, हमें म्युनिसिपल वैल्यू गिवन है और दो चालीस है, तो दो चालीस को अगर हम बांट दे वन थर्ड में तो अस्सी हजार, एक साठ। ऐसे ही हमें बांटना पड़ेगा अब किसको, फेयर रेंट। फेयर रेंट दे रखा था, municipal standard rent, fair rent नहीं था ना, नहीं है। स्टैंडर्ड रेंट 3 लाख है ना स्टैंडर्ड रेंट, 1 लाख और 2 लाख। एक्सपेक्टेड रेंट जो यहाँ पे निकल के आएगा वो आएगा हमारा 80,000 और यहाँ कुछ नहीं होगा। और actual rent receive and receivable देखा जाए तो कहता है कि भैया 10,000 महीने के किराए पे दिया, तो 10,000 इंटू में 12, 1,20,000, कोई वैकेंसी तो है नहीं। तो अब हमारा जो जीएवी निकल के आएगा that is 1,20,000 और ये जीरो आएगा। माइनस करो एमटी, अब एमटी जो पेमेंट किया इन्होंने, वो एमटी कितना पेमेंट किया, चौबीस हजार। तो चौबीस हजार डिवाइडेड बाई थ्री, आठ हजार इस वाले का माइनस किया जाएगा, इसका माइनस नहीं होगा। अब क्या आ जाएगा हमारा एनएवी, एनएवी आ जाएगा एक लाख आठ हजार गए ना, एक बीस में से एक लाख बारह हजार। पहले यहां तक देखिए क्वेश्चन में किसी को डाउट, यहां तक किसी को डाउट। अब माइनस क्या करेंगे सर, ट्वेंटी फोर ए, एक लाख बारह हजार का थर्टी परसेंट, तैंतीस हजार छह सौ। अब माइनस करेंगे ट्वेंटी फोर बी, जो कि हमारे लिए सबसे मेन चैलेंज है। कहता है हमने लोन लिया एक एक दो हजार, जो लोन लिया एक एक दो हजार इक्कीस, तो मैं एक ये साल बना लेता हूं आपके लिए, यानी एक एक दो हजार इक्कीस एंड हो जाएगा इकतीस तीन दो हजार इक्कीस। इसके बाद अगला साल आएगा एक चार दो हजार इक्कीस, इकतीस तीन दो हजार बाईस। फिर अगला साल आ गया, ये आ गया एक चार दो हजार बाईस, एंड होगा इकतीस तीन दो हजार तेईस, और घर कंप्लीट हुआ जून में। फिर अगला साल आ गया, ये आ गया एक चार दो हजार तेईस और इकतीस तीन दो हजार चौबीस। तो आप देखो कौन से साल में घर कंप्लीट हुआ, पहले तो वो ढूंढो। लास्ट वाले में क्या कहता है, घर कंप्लीट तेईस तीस जून हुआ, तो तेईस इस, इस वाले में तो नहीं आएगा इसमें, और इसी का हमें टैक्स भी निकालना है। तो ये तो करंट ईयर में आ गया, ये तो पीसीपी नहीं आएगा। तो पीसीपी में क्या आएगा, बारह महीने यहाँ के आ जाएंगे, बारह महीने यहाँ के आ जाएंगे, और यहाँ पे कितने महीने आ जाएंगे, तीन महीने। तो पीसीपी टाइम अगर मैं निकालूं तो पीसीपी आएगा हमारा बारह बारह चौबीस और तीन सत्ताईस मंथ का होगा, समझे। अब लोन कितने का लिया, दस लाख का, तो इंटरेस्ट निकाल लेते हैं। इंटरेस्ट दस लाख का लोन लिया है, इनटू में क्या रेट था भैया, रेट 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 बारह परसेंट, और कितने महीने, सत्ताईस डिवाइडेड बाय ट्वेल्व और one by five, fifty four thousand. अब करंट ईयर का इंटरेस्ट निकालो, क्योंकि करंट ईयर का तो लोन तो स्टिल आउटस्टैंडिंग है। इनटू में क्या आ जाएगा हमारा, ट्वेल्व बाय हंड्रेड, और ट्वेल्व बाय हंड्रेड देखा जाए तो एक लाख बीस हजार, तो चौवन हजार plus one twenty, one seventy four.
ठीक है, एक लाख चौहत्तर हजार। कायदे से देखा जाए तो एक लाख चौहत्तर हजार रुपए का हम इसमें से माइनस कर सकते हैं, प्रैक्टिकल लाइफ में कोई पूछेगा नहीं, लेकिन एग्जाम में क्वेश्चन न्यू रिज्यूम का आया है तो ये इंटरेस्ट भी जो है उसको बांटना पड़ेगा, तो इसमें आ जाएगा 58, और क्योंकि न्यू रिज्यूम है तो यहां पे कुछ भी इंटरेस्ट का डिडक्शन नहीं मिलने वाला। तो अब एक लाख बारह हजार माइनस तैंतीस छह सौ माइनस फिफ्टी एट थाउजेंड, तो बीस चार सौ हमारा आ गया ये I H P. तो ये सारी चीजें देखो इतनी कैलकुलेशन की और यहाँ पे माइनस नहीं किया, तो आपको पता होना चाहिए कि हम न्यू रिज्यूम फॉलो कर रहे हैं और उसी के हिसाब से करा जा रहा है। अगर यही होता हमारा कौन सा पुराने वाला टैक्स रेट वाला, तो जो 174 में से 58 यहाँ आ गया, जो रिमेनिंग बचता वो यहाँ माइनस करके ये नेगेटिव में आ जाता हमारा। चलिए, किसी स्टूडेंट को इस क्वेश्चन में डाउट?